तो दोस्तो इस वीडियो में दोस्तो NMMS एक्जाम यानि National Means Come Merit Scholarship रिक्सा 2024, 2023-2023 का दोस्तो में आपको पेपर करवाने वाला हूँ, मैट और सेट, तो दोस्तो ये कोस्टन 100% आपके एक्जाम में छपने वाले हैं, तो इसके लिए इस वीडियो को पूरा देखना और इस वी हैं, तो दोस्तो मैं आपको बता दू कि इस वीडियो के अंदर मैं आपको साइंस के कोस्टन करवाने वाला हूँ, तो दोस्तो अगर आपने हमारी पिछली वीडियो नहीं देखी है, जिसके अंदर हमने काफी कोस्टन किये हैं, ताकि दोस्तो आपका एक भी कोस्टन इससे बाहर ना जाए आप 100% अपना एक्जाम में देकर इस एक्जाम को पास कर पाएं दोस्तों अगर आप पिछली वीडियो देखना चाहते हैं तो उसके लिए दोस्तों आपको डिस्क्रेप्शन में फर्स्ट लिंक मिलेगा उसके उपर क्लिक करकर आप हमारी पिछली वीडियो देख सकते हैं तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं और दोस्तों हमारा सेकेंड चैनल भी है जिसका लिंक आपको डिस्क्रेप्शन में मिल जाएगा उसे भी सब्सक्राइब जरूर करना क्योंकि उस पर मैं आपको एनमेमस एकजाम के मोडल पेपर करवाने वाला हूँ ताकि आपका एकदम कॉंसेप्ट कलियर हो जाए तो यहां पे हम देखते हैं कोस्टन नमबर एक हमारे बोजन में उर्जा का परमुक्स रोत क्या है इसका आपस्वरे ओफसन नमबर बी कार्बो हाइडरेट अगर आप से पूछे कि सरवादिक उर्जा किस से मिलती है तो सरवादिक उर्जा दोस्तों बसा से मिलती है और दोस्तों अगर सबसे जल्दी उजाए के मिलती है ये प्रमुक सरोत की बात करें तो कार्बो हाइडरेट है आगे हम बात करते हैं adrenaline no.2 कार्बो हाइडरेट बनिते हैं कार्बन हाईडरोजन M oxygen से हाईडरोजन नाइडरोजन M oxygen से oxygen कार्बन M nitrogen से या फिर nitrogen hydrogen M sulfur से तो दोस्तो question number 2 का answer is option number A carbon hydrogen M oxygen से बनते हैं तो चलिए दोस्तो आगे हम देखते है question number 3 question number 3 कार्बो हाइडरेट्स की कमी को पूरा करने के लिए क्या खाना चाहिए क्या खाना चाहिए चावल खाने चाहिए गाजर चना या मास तो दोस्तो इसका answer is option number A चावल question number 4 amino amal के बहुलक क्या है कार्बो हाइडरेट्स, बसा, बिटामिन या प्रोटीन तो दोस्तो इसका answer is option number D प्रोटीन तो चलिए दोस्तो आगे हम देखते है question number 5 तो दोस्तो अगर आपका exam 5 November को है तो 100% exam में ये question देखने को मिलेंगे और दोस्तो जिनका exam 19 November या आने वाले समय में है तो वो इस class को most important समझ कर याद करें positive सोचोगे, अगर आप ऐसा सोचोगे न भी इस class से question आएंगे तब तो आप इसे याद कर लेंगे लेकिन अगर आप सोचेंगे यार आएंगे या नहीं आएंगे आपके मन में doubt है तो आप कभी भी कही भी ये class क्या किसी भी पढ़ाई को नहीं कर सकते अगर हम for example दो तो आपने अपने कभी भी class में या पढ़ाई करते होंगे किसी भी subject को समाजी विज्यान गनीत या मैत को अगर आपने गनीत गनीत को इसे सोच लिया ना भी यार नहीं होगा मुझसे आप कितनी भी कोशिश कर ले ना आप उसे समझी नहीं पाएंगे कर रहीं नहीं पाएंगे लेकिन जब आपने कह दिया ना यह आसान है यह मैं कर सकता हूँ तो आपके अंदरे एक motivation मिलेगा आप उसे कर लेंगे आप उस subject से बोर नहीं होंगे अगर आपको इसके उपर tricks and tips की उपर अलग से वीडियो चाहिए तो आप comment में करें मैं आपको आपके exam से पहले कुछ AC tricks and tips को बताऊंगा जिसको follow करना है आपको सिर्फ follow करकर आप अपने exam में काफी अच्छा परदर्सम कर पाएंगे question number 5 को देखिए बोजन का बेहें गटक जो ब्रीदी एम देही उतकों की मरमत हैतू आप से एक है तो दोस्तो question number 5 का आपस्वरे ओफसर नमबर B protein आगे हम देखते हैं question number 6 सरीर में अतिरिक्त कार्बो हाइडरेट किस रूप में सिंचित रहती है question number 6 का आपस्वरे ओफसर नमबर C बसा में तो चलिए आगे हम देखते हैं question number 7 तो दोस्तो question number 7 में क्या है कि बोजन का बेहे गटक जो उर्जा परदान करता है कार्बो हाइडरेट बसा protein या option A और B तो दोस्तो आप सभी जाते कि protein और जल हमें उर्जा नहीं देते आप कहेंगे जल उर्जा नहीं देते हाँ दोस्तो एक दो हमें protein प्रोटीन से हमें उर्जा नहीं मिलती है एक हमें जल से उर्जा नहीं मिलती है ये दोस्तो क्या कारे करते हैं निरंतर कोसिकाओं का संतुलन बनाए रखने के लिए हमें ये पोसक तत्व चाहिए लेकिन दोस्तो हमें ये उर्जा नहीं देते हैं उर्जा हमें कार्बो आइडरेट बसा और विटामिन तीन पोसक तत्वों से ही मिलती है आगे हम देखते हैं कोश्चन नमबर आठ विटामिन सी की कमी से कौन सा रोग होता है आप सभी जानते हैं दोस्तो कोश्चन नमबर आठ कांस वरे ओफसन नमबर सी सकर्बी रोग तो दोस्तो बिटामिन सी की कमी से कौन सा होता है सकर्बी रोग कोश्चन नमबर नो रेतोंदी रोग निमी लिक्त में से किस की कमी से होता है कोश्चन नमबर नो कांस वरे ओफसन नमबर ए बिटामिन ए की कमी से कौन सा रोग होता है रेतोंदी रोग आगे हम देखते हैं question number 10 रुद्दिर का ठक्का जमाने के लिए कौन सा vitamin आफसेख है तो दोस्तों रुद्दिर का ठक्का जमाने के लिए question number option number D vitamin option number D यानि vitamin K आफसेख है क्या रुद्दिर का ठक्का जमाने के लिए अगर हम बात करें कि हड्डियों को मजबूत रखने के लिए कौन सा है बिटामिन D हड्डियों को मजबूत रखने के लिए कौन सा है बिटामिन D तो चलिए दोस्तों आगे हम देखते हैं कोस्टन नमबर 11 निमिल लिक्त में से बिटामिन E से स्वंदित का रहे है तो दोस्तों इसका क्या है कि OPSIR NOMBER C तो दोस्तों OPSIR NOMBER C यानि प्रजनन अंगों के समानने का रहे हैतू आफसे एक है कौन सा विटामिन E तो चलिए दोस्तों आगे हम देखते हैं कोसिटन नंबर 12 जल में गुलंड सील विटामिन कौन सा है आपसे क्या पूछा जाता है कि एक दो आपसे पूछा जाता है बसा में बसा में गुलंसील एक आपसे पूछा जाता है जल में गुलंसील ये दो कोस्टन वेरी इपोर्टेट कोस्टन है जो आपसे पूछे जाते हैं तो दोस्तों बसा में जल में गुलंसील बितामिन है बितामिन B और C और दोस्तों बसा में गुलंसील बितामिन है बितामिन A, बितामिन D, बितामिन E, बितामिन K तो दोस्तों बसा में गुलंसील बितामिन कितने है चार कौन कौन से है बिटामिन A, बिटामिन D, बिटामिन E, बिटामिन K और जल में गुलनसील बिटामिन कितने हैं? दो, बिटामिन B और बिटामिन C इस बात को आप याद रखिए आगे हम बात करते हैं कोस्टन नमबर 13 ख्रीव की फसल उगाई जाती है सर्दियों में, बरसात में, गर्मियों में या ओफसर नमबर A और B दोनों में क्या है दोस्तो इस का आप स्वरे ओफसर नमबर B बरसात में ख्रीव की फसल बरसात में उगाई जाती है बरसात होते हुए नहीं उगाई जाती है यान ति बरसा रितो में उगाई जाती है कोस्टेन नम्बर चयार यहां पे कहा कि निमिन में से ख्रीव की फ़सल कोंड सी है मौुगफली गेहूं मटर सरसों आपको बताने ख्रीव की फ़सल कोंड सी है तो दोस्तो गोस्टेन नम्बर 14 का अश्वरे आफसान नमबर A मौंग फली आगे हम बात करते हैं कोस्टन नमबर 15 इसमें क्या पूछा है कि रवी की फसल किस मा के दोरान बोई जाती है तो इसका आफसान नमबर D अक्टूबर नमबर में बोई जाती है तो दोस्तो रवी की फसल अक्टूबर नमबर में बोई आती है अगर आप से पूछे कि खरीव की फसल कब बोई आती है तो खरीव की फसल बोई आती है मैई जून जुलाई में सोरी दोस्तो खरीव की फसल किसमें बोई आती है जून जुलाई में और ख्रीम की फसल की कटाई कब होती है अक्टूबर नमंबर में आगे हम बात करते हैं कोस्टन नमबर सोड़ा नेमिन मैं से रभी की फसल है इन में से कौन सी रभी की फसल गैहू है कपास है बाजरा है या मका है इसका आस्वर आप कोमेंट में बताएंगे देखते हैं कितने बच्चों को यह कोस्चन आता है आगे हम बात करते हैं कोस्चन नमबर 17 तो इसका क्या कि रभी की फसलों के सही समू को पैचान कीजिए गेहूं चना मतर ये वाला ओफसन राइट होगा गेहूं चड़ा मतर ये रभी की फसल है आगे हम बात करते हैं कोस्चन नमबर 17 सोरी दोस्टों कोस्चन नमबर 18 इसमें कहा कि जुताई क्रीसी के लिए मिट्टी त्यार करने की एक विदी है यहें लाबदायक है क्योंकि इससे होता है क्या होता है इससे होता है दोस्तों उप्यूक्त सभी यानि खर्पतबार का नास होता है जड का मिटी में गहराई से परवेस होता है जडों में सुचारू रूप से सफसन होता है सफसन की क्रिया होती है यह सभी होता है यानि उप्यूक्त सभी डी ओफसन आपका राइट आंस कल्टिवेटर चलाने से कोस्टन नमबर बीस जुताई एक प्रक्रिया है जिसमें किया जाता है क्या किया जाता है मिट्टी को उल्टा पुल्टा या पोल्ला करना ओस्टन नमबर डी आपका राइट आंस्वरे तो चलिए दोस्तों इस वीडियो में इतना ही मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टोपी के साथ और दोस्तों पिछली क्लासेज देखना मत बुलना सभी क्लासेज का लिंक आपको डिस्क्रेप्शन में फर्स्ट लिंक में ही दिया हुआ है